हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है जो चरक है, sushruta samhita है, उसके Uttartantra का 41 चैप्टर shosh प्रतिषेध यानी राज्यक्षमा के बारे में इसमें पढ़ेंगे, उसकी चिकित्सा, उसके लक्षणों आदि के बारे में। तीन नंबर श्लोक को हाईलाइट कर लीजिए, ये श्लोक लिख के आपको आएगा और पूछेंगे कि किस जो है वो व्याधि के बारे में बोला। अनेक रोगानुगतो यानी जिसके अनेक रोग क्या करते हैं, उपद्रव स्वरूप होते हैं, बहु रोग पुरोगम है, ठीक है। दुर्विज्ञेयो दुर्निवारय शोषो व्याधि महाबल है, दुर्विज्ञेय है यानी जानना कठिन है इसको, दुर्निवार है चिकित्सा करने पर भी मतलब कई बार होता है कि सफल नहीं होती चिकित्सा। शोषो व्याधि महाबल है यानी महाबल वाली ये व्याधि शोष, ऐसे करके इसको बोला गया है, ठीक है। नेक्स्ट आता है इसमें चार नंबर श्लोक में देखिए, हिंदी में ही देख लीजिए आप। रक्त रस है, रक्त आदि धातुओं के शोषण होने की वजह से सभी धातुओं का शोषण हो जाता है, इसलिए शोष बोलते हैं। शरीर की बाह्य या आंतरिक संपूर्ण क्रियाओं का क्षय कर देती है, इसलिए इसे क्षय बोला जाता है। और प्राचीन कथाओं के अकॉर्डिंग क्या है कि नक्षत्र राज जो चंद्रमा है उनको हुआ था, इसलिए इसको राजयक्ष्मा बोला गया। नेक्स्ट आता है इसमें दस नंबर श्लोक में आइए आप, टेन नंबर श्लोक, page number three one five, three one five page number पे यहाँ पे संप्राप्ति बोली गई है राज्यक्षमा की क्या है, तो हिंदी में देखिए, कफ प्रधान जो दोष हैं वो रसवाहक स्रोतसों के अवरुद्ध हो जाने से अत्यधिक मैथुन, दोनों कारण बोले हैं। देखिए प्रतिलोम और अनुलोम क्षय। प्रतिलोम क्षय मतलब जैसे मैथुन अत्यधिक कोई सेवन करता है तो उसकी वजह से शुक्र धातु क्षय होगी और उससे पहले पहले वाली भी ऐसे धातुएं क्षय होती रहेंगी, या फिर कफ प्रधान जो दोष है वो स्रोतसों में अवरोध कर लेंगे तो एक धातु से दूसरी उत्तरोत्तर धातु क्षय होती रहेंगी। तो ये क्षय है जिसकी वजह से, इन दो कारणों की वजह से, एक तो रसवाहक स्रोतस है वो अवरुद्ध हो गए, दूसरा मैथुन आदि की वजह से शुक्र क्षीण हो गया। इन सभी कारणों से सभी धातुएं क्षीण होके और व्यक्ति में क्या कर देंगी, शोष की उत्पत्ति करती हैं। आप देखिए विमर्श है जो, विमर्श की सेवंथ लाइन में, विमर्श की सेवंथ लाइन में यहाँ पे बोला गया स्रोतो अवरोध प्रमुख माना है, तो स्रोतसाम सन्निरोधाच अपि रक्तादि नाम संक्षयाद धातु उष्मणा च अपचाद राजक्षमा प्रवर्तते। यानी बोलते हैं स्रोतसों का सन्निरोध हो जाता है, जो रस आदि धातुएं हैं, रक्त आदि धातुएं, उनका क्षय होता रहता है, स्रोतस रुक जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, राजक्षमा की उत्पत्ति होती है। तो ये चरक के अकॉर्डिंग है संप्राप्ति। नेक्स्ट आइए आप थ्री वन सिक्स, तीन सौ सोलह नंबर जो पेज है उस पे देखिए सेकंड लाइन में, सेकंड लाइन में यद उक्तम वायु धातु क्षयात कोपो मार्गस्य आवरणेन च, चरक चिकित्सा में आया।
तो क्या कर लेंगे, जो जैसे मार्ग है, जो वायु है उसका प्रकोप हो गया, मार्ग है जो वायु का वो रुक गया आवरण की वजह से, तो धातुओं का क्षय होता रहेगा मेन इसमें। ग्यारह और बारह नंबर श्लोक है जो भी यहाँ पे राज्यक्षमा के पूर्व रूप बोले गए। देखिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट तो चरक संहिता है, जो वहां हम इनकी डिटेल पढ़ते हैं वहीं कवर हो जाता है वो, लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ चीजें हैं जो सुश्रुत ने अलग बोली, बस उन पे आपने ध्यान देना है। ग्यारह और बारह नंबर श्लोक की हिंदी में देखिए, थर्ड लाइन में, थर्ड लाइन में देखिए, रक्त अल्पता व श्वेत नेत्र वाला हो जाएगा वो, यानी शुक्ल अक्षी हो जाती है, ऐसा बोला राज्यक्षमा के पूर्व रूपों में, क्योंकि एनीमिक हो गया पेशेंट। मांस खाने की या स्त्रियों के साथ रमण करने की प्रबल इच्छा होती है। स्वप्न में उसको ऐसा प्रतीत होता है, नेक्स्ट लाइन में, काक, तोते, सेहे, मयूर, गिद्ध, बंदर, गिरगिट की सवारी कर रहा हो, नदी आदि को जल रहित, पेड़ों को सूखता हुआ, वायु, धूम, दावा, अग्नि से जो वो देखता है। नेक्स्ट तेरह नंबर श्लोक इंपॉर्टेंट है, इसको आप हाईलाइट कर लीजिए। भक्त द्वेषो ज्वर श्वास काश शोणित दर्शनम स्वर भेद, हाईलाइट किया आपने, आप यहीं लिख लीजिए सुश्रुत के अकॉर्डिंग आपको छह रूप राज्यक्षमा के याद रखने हैं, तो वो कौन से, इसकी ट्रिक लिखिए, जकास अरुचि प्लस शोष, जय का स, ज लिखिए फिर का और स, यानी जकास अरुचि प्लस शोष। इसका मतलब क्या है, ज्वर, का का मतलब कास, स का मतलब स्वर भेद, अरुचि, शो का मतलब शोणित दर्शन और श का मतलब है श्वास लास्ट वाले। तो जकास अरुचि प्लस शोष, ये है सुश्रुत के अकॉर्डिंग। आप पेज के टॉप पर लिख दिए चरक के अकॉर्डिंग, चरक के अकॉर्डिंग और एरो करके लिख लीजिए जकास अरुचि प्लस पाव, जकास अरुचि प्लस पाव मतलब ज्वर है, कास का होना, स्वर भेद, अरुचि, ये तो उन्होंने भी कॉमन बोले हैं। फिर वो पाव बोलते हैं, चरक बोलते हैं पाव का मतलब पार्श्वशूल और व का मतलब वर्च भेद, यानी अतिसार होगा पेशेंट को। इन्होंने जब बोला सुश्रुत ने जकास अरुचि प्लस शोष, यानी शोणित दर्शन और श्वास होगा पेशेंट को। इंपॉर्टेंट है दोनों के अनुसार। नेक्स्ट आइए फोर्टीन और फिफ्टीन नंबर श्लोक में, फोर्टीन और फिफ्टीन नंबर श्लोक, इसमें आप इसके आगे लिख दीजिए जहां इसकी हिंदी की एक्सप्लेनेशन है ना कि दो दोषों के भेद से एकादश रूप बोलते हैं राज्यक्षमा के, तो आप लिखना वात और एरो करके लिख लीजिए तीन, वात की वजह से तीन, पित्त की वजह से चार और कफ की वजह से चार। वात की वजह से स्वर भेद होता है, शूल, स्कंद और पार्श्व में संकोच। पित्त की वजह से ज्वर, दाह, अतिसार और रक्तष्ठीवन। कफ की वजह से सिर में भारीपन, अरुचि, कांस और कंठ का उद्वंस। तो वात से तीन, पित्त से चार और कफ से चार, कुल मिला के ये एकादश लक्षण बोले गए हैं।
नेक्स्ट आइए 320 नंबर पेज पे 320, इसमें जो ये लिखा हुआ है ना विमर्श है ऊपर से स्टार्टिंग से, तो इसकी सेवंथ लाइन देखिए, सेवंथ लाइन लास्ट में लिखा है भोजोक्त। भोज जो है आचार्य वो बोलते हैं कास, ज्वर और रक्तपित्त, ये त्रिरूप राज्यक्षमा बोलते हैं। तो आप लिख लीजिए पेज के टॉप पर लिख लीजिए, अगर किसी को नहीं मिला तो लिखिए भोज और एरो करके लिख लीजिए जकार, जय का और र, इसका मतलब क्या है ज्वर, कास और रक्तपित्त, ये बोलते हैं त्रिरूप राज्यक्षमा। यानी राज्यक्षमा के अगर त्रिरूप आने हैं तो ये तीन रूप आते हैं भोज के अकॉर्डिंग, ज्वर, कास और रक्तपित्त। नेक्स्ट आता है हमारा देखिए 18 नंबर श्लोक में 18 हिंदी देखिए, यक्ष्मना से अगर कोई असाध्य है तो उसके क्या लक्षण आएंगे, अत्यधिक या पर्याप्त भोजन करने पर भी उनका शरीर क्षीण हो रहा है, अतिसार से पीड़ित है, अंडकोश और उदर में शोथ हो गया तो वो नहीं बचता राज्यक्षमा से। 19 नंबर श्लोक में देखना, 19 की हिंदी में, रक्त क्षीणता की वजह से जिसके नेत्र श्वेत हो गया, अन्न से घृणा कर रहा है, और हाईलाइट करना ऊर्ध्व श्वास हो, अगर राज्यक्षमा के पेशेंट को ऊर्ध्व श्वास हो जाए और कठिनता से अधिक मूत्र त्याग करे, ये हाईलाइट करना, ऊर्ध्व श्वास से पीड़ित है और कृच्छेण बहुमेहंतम यानी कृच्छता से, कठिनता से अधिक मूत्र त्याग करता है तो वो रोगी राज्यक्षमा वाला मर जाएगा, असाध्य है। नेक्स्ट आता है हमारा 24 नंबर श्लोक, 24 जरा शोषी के लक्षण। यहाँ पे बोला गया अत्यधिक जो जरा है मतलब वृद्धावस्था की वजह से जो उत्पन्न हुआ शोष है उसमें व्यक्ति कृश हो जाएगा, बल, बुद्धि, वीर्य, इंद्रियां ये दुर्बल हो जाएंगी, शरीर कंप होगा। और थर्ड है ना जो 25 की नीचे एक्सप्लेनेशन है हिंदी में, थर्ड लाइन में देखिए टूटे कांस्य के पात्र के समान शब्द करेगा। 24 नंबर श्लोक का लास्ट वर्ड हाईलाइट कर लेना आप, अगर आपको श्लोक में हाईलाइट करना है। भिन्न कांस्य पात्र हत स्वरा, जैसे कांस्य पात्र होता है उससे शब्द निकलती है ना, ऐसी आवाज हो जाती है पेशेंट की, हत हो जाता है स्वर, ऐसा बोलते हैं। और 25 नंबर श्लोक का लास्ट वर्ड हाईलाइट कर लेना, शुष्क रुक्ष मल छवि, यानी देह की जो छवि है कांति वो कैसी हो जाएगी, शुष्क हो जाएगी और रुक्ष हो जाएगी। नेक्स्ट आता है 26 नंबर श्लोक में अध्व शोषी के लक्षण, यानी ज्यादा मार्ग चलने की, अध्व का मतलब होता है ज्यादा चलने की वजह से अगर शोष उत्पन्न हुआ है उसके क्या लक्षण है, तो 26 लास्ट में हाईलाइट करना, शुष्क क्लमो गलानम, शुष्क क्लोम गल आननम, उसका क्लोम है जो गला है और आनन मतलब मुख, ये सूख जाते हैं अध्व मार्ग चलने की वजह से। जरा शोषी में याद रखना भिन्न कांस्य पात्र हतस्वरा और शुष्क रुक्ष मलय छवि। फिर इसी तरीके से आगे व्यायाम शोषी के, व्रण शोषी के, उरक्षत आदि के लक्षण यहाँ पे बोले हैं।
आप नेक्स्ट आइए थर्टी फाइव नंबर श्लोक। थर्टी फाइव नंबर श्लोक की हिंदी में देखिए राजयक्ष्मा की सामान्य चिकित्सा बोलते हैं कि स्थिरा आदि गण की औषधियों के कल्क और क्वाथ से सिद्ध किए हुए बकरी या भेड़ के घृत से स्नेहन देना है। मृदु औषधियों के द्वारा ऊर्ध्व और अधो संशोधन यानी वमन और विरेचन। राजयक्ष्मा के पेशेंट को आप क्या करते हैं, मृदु कराते हैं, वमन भी और विरेचन भी, क्योंकि आचार्य चरक बोलते हैं कि राजयक्ष्मा का पेशेंट उसके मल की रक्षा कीजिए, क्योंकि उसका जो बल होता है वो मल के अधीन ही है, ऐसा बोलते हैं आचार्य चरक। तो मृदु करानी है ये चीजें अगर दोष बहुत ज्यादा हो। आस्थापन बस्ती और शिरोविरेचन कराना है। और लास्ट में देखिए जो पैंतीस नंबर श्लोक के नीचे एक्सप्लेनेशन है उसमें लास्ट में लिखा यक्ष्मा की बृहण चिकित्सा करती हैं। बृहण करना है उस व्यक्ति को, क्योंकि शोष तो पहले ही हो रखा है उसको। नेक्स्ट है फोर्टी फाइव नंबर श्लोक, इसकी हेडिंग जो है इसको बॉक्स में बंद कर लीजिए, अश्वगंधोत्सादन वसा घृतश्च, यानी यक्ष्मा के पेशेंट को उत्सादन अगर करना हो तो अश्वगंधा आदि से उत्सादन करना चाहिए, फिर वासा घृत बोला। पचास नंबर श्लोक की हेडिंग को हाईलाइट कर लेना, द्विपंचमूली घृत, द्विपंचमूली घृत राजयक्ष्मा में बताया आचार्य सुश्रुत ने। फिर नेक्स्ट फिफ्टी सिक्स नंबर श्लोक है, फिफ्टी सिक्स नंबर श्लोक की हेडिंग हाईलाइट कर लेना, एलादि घृत। ये कुछ योग हैं जो आपको थोड़ा सा ध्यान देने की कौन से जो चैप्टर में कौन से आए, तो एलादि घृतम आपने हाईलाइट किया। नेक्स्ट देखिए फिफ्टी एट नंबर श्लोक, इसमें हाईलाइट करना जो हेडिंग है इसकी फिफ्टी एट की, शोषो अजा शकृत आदि सेवन फल। ये क्या बोलते हैं कि बकरी की जो पुरीश है वो, बकरी का मूत्र, बकरी का दुग्ध, बकरी का घृत, बकरी का रक्त और बकरियों के साथ निवास करना, प्रतिदिन स्नान, उपटन, भक्षण, निवास करने की वजह से एक मास तक सेवन करने से ये सब राजयक्ष्मा को पूर्ण रूप से नष्ट करता है। तो आ, आप यही लिखना काश्यप और एरो करके लिख लीजिए आज रसायन। काश्यप ने आज रसायन का वर्णन किया है शोष व्याधि के लिए। आज रसायन यानी अजा के साथ सुश्रुत ने भी बोला कि अजा के जो भी प्रोडक्ट हैं वो देने हैं और उनके साथ निवास करने से राजयक्ष्मा ठीक हो जाता है, ऐसा बोला गया। फिर फिफ्टी नाइन नंबर श्लोक में देखिए, फिफ्टी नाइन की हिंदी, रसोन योग विधिवत यहाँ करके लिखा है, यानी क्षय से पीड़ित जो व्यक्ति है उसको लहसुन, रसोन बोलते हैं लहसुन को, तो इसके योग देने हैं, नागबला के स्वरस और चूर्ण से दुग्ध देना, पिपली वर्धमान का सेवन करना और शिलाजित्तु का प्रयोग करना, ऐसा बोला गया है।
फिर आता है सिक्सटी नंबर श्लोक, देखिए सिक्सटी नंबर श्लोक, इसमें क्या बोला कि shosh में परिहार्य क्या है, शोक, शोक करना, स्त्रियम स्त्री सेवन करना, क्रोधम क्रोध करना, असूयश्च यानी दूसरों के गुणों में भी दोष देखना, मतलब कमियां निकालना दूसरे में, ये वर्जित है। और त्यजेत उदरान विषान भजेत तु, और उदर, उदार आदि जो विषय हैं, मतलब उदार जो उत्कृष्ट चीजें हैं उनका सेवन, अ, जो वो करना चाहिए। पहले बोला कि जो चिंता है मतलब शोक है, स्त्री सेवन, क्रोध है, असूया, इनको और इनको तो त्याग करना है, तजेत। और उ-, उदारान विषान भजे, जो उदार विषय हैं जो उसको उत्कृष्ट करेंगे ऐसे खाद्य पेय चीजें उसको देनी चाहिए। फिर हिंदी में देखिए लिखा है ना, वैद्य हैं, द्वि-, हिंदी में भी हाईलाइट कर सकते हैं आप फर्स्ट लाइन को, चिंता, स्त्री सेवन, क्रोध, असूया ये वर्जित है, उदार विषयों का सेवन करना है, मतलब वैद्य हैं, द्विजाति हैं, देवता, गुरु, इनका सेवन करना, इनके साथ बैठना, ब्राह्मणों से पुण्यकारी कथाएं हैं जो इनका श्रवण करना। तो ये राज्यक्षमा हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। इसमें आपको जो इसका पहला श्लोक था कि अनेक रोगानुगतो बहु रोग पुरोगमय दुर्विज्ञो दुर्निवारय शोषो व्याधि महाबल है। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्या है कि जो राज्यक्षमा है उसके षड रूप कौन से हैं वो याद रखना आप, सुश्रुत के अकॉर्डिंग भी और चरक के अकॉर्डिंग भी। फिर राज्यक्षमा में पूर्व रूपों में मानसिक भी बताई गई हैं चीजें, वैसे तो पूर्व रूप सभी में शारीरिक बताते हैं मोस्टली, लेकिन राज्यक्षमा में मानसिक भी बोलते हैं कि सपने में ऐसा ऐसा उसको दिखता है, तो ये राज्यक्षमा में आपको याद रखना। फिर जो चिकित्सा वाला पॉइंट है उसमें कुछ घृत, आ, मतलब जो कॉम्बिनेशन या औषधियां कौन कौन सी देते हैं, आज रसायन काश्यप ने बोला है shosh में, वो चीजें आपको थोड़ी थोड़ी याद रखनी है।